माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आज दिनांक 11 अगस्त 2023 को जो ऑर्डर दिया गया है उस ऑर्डर की कॉपी आ चुकी है, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ध्यान दीजिएगा, ये ऑर्डर की कॉपी है, जजमेंट की कॉपी अभी अलग आएगी। जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन सुनाया है वो डिसीजन की कॉपी है, जो जजमेंट होगा वो अलग से आएगा, ठीक है। इसमें देखिए सबसे नीचे जब आप जाएंगे तो जो श्री देवेश शर्मा जी का मामला था, जो कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के अगेंस्ट में था। माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने क्या फैसला दिया था, एनसीईटी 2018 के उस नोटिफिकेशन को रद्द करने का आदेश दिया था। उसके अगेंस्ट में श्री देवेश शर्मा जी ने माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, जिसको लेकर के माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में ये लिखा है, the civil appeals are dismissed and the writ petition are disposed of in term of the signed reportable judgment. Pending applications including the application for intervention implement are disposed of. यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि जो याचिका थी उसको खारिज कर दिया गया। खारिज करने का मतलब कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट का जो फैसला है वो बहाल रहेगा, यानी कि 28 जून 2018 का नोटिफिकेशन जो कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने अवैध बोला था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला था, असंवैधानिक बोला था, वो फैसला लागू रहेगा, यानी कि बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में पात्र नहीं माने जाएंगे। ये माननीय सुप्रीम कोर्ट का कोर्ट ऑर्डर है। अभी जजमेंट की कॉपी आने वाली है, उस पर जब आएगा तो मैं विस्तारपूर्वक बात करूंगा। इसके बाद से बात कर लेते हैं कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन की वजह से ही जो पूरा मामला KVS PRT से लंबित पड़ा हुआ है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि एक ऑनलाइन आईजीआरएस कंप्लेंट के माध्यम से अभ्यर्थियों ने जब केवीएस के चेयरमैन से इस बारे में जानकारी मांगी कि इसका रिजल्ट कब जारी हो रहा है, तो उनके द्वारा ऑनलाइन आईजीआरएस पर एक रिमार्क लिख करके ये अवगत कराया गया कि केवीएस ने दो प्रकार के रिजल्ट को तैयार कर लिया है। देखिए, केवीएस जो है वो इंटरव्यू कंडक्ट कराता है और फाइनल बच्चों को शॉर्टलिस्ट करता है। बाकी जो परीक्षा की ऑनलाइन प्रक्रिया थी या फिर लिस्ट जारी करने की प्रक्रिया थी वो सब कुछ सीबीएसई देख रहा था। तो उन्होंने ये अवगत कराया कि सीबीएसई दो लिस्ट के साथ तैयार है, एक जिसमें बीएड शामिल है और दूसरा विदाउट बीएड। तो वहां पर जो केवीएस है उन्होंने जो शिक्षा मंत्रालय है उससे इसके संबंध में पूछा था कि क्या हम रिजल्ट को जारी कर दें, तो शिक्षा मंत्रालय ने रिजल्ट पर होल्ड लगा दिया था माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले आने की वजह से। और चूंकि अब माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है और KVS PRT के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी ये मेंशन किया गया था कि जो बीएड अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं वो माननीय सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के अधीन होगा। अब चूंकि फैसला आ चुका है और बीएड अभ्यर्थी पात्र नहीं माने गए हैं, तो अब KVS PRT result भी बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। आने वाले हफ्ते में आपको बहुत जल्दी इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपने देखा होगा कि सभी पोस्ट के लिए KVS PRT ने, केवीएस ने रिजल्ट को घोषित कर दिया और इंटरव्यू भी लगभग समाप्त हो चुके हैं। बस पीआरटी का रिजल्ट रुका हुआ था, इसी वजह से माननीय सुप्रीम कोर्ट में चूंकि जो मामला लंबित था उसकी वजह से, अब चूंकि मामला निस्तारित हो चुका है तो आने वाले हफ्ते में आपको बहुत जल्द रिजल्ट देखने को मिलेगा और बहुत जल्द इसके लिए इंटरव्यू भी प्रारंभ होने वाले हैं। आप सब अपनी तैयारी जोरों शोर से शुरू कर दीजिए।
जो भी डीएलएड के कैंडिडेट हैं, रिजल्ट बहुत जल्दी आने वाला है। हो सकता है अगले हफ्ते में ही केवीएस इसके रिजल्ट को जारी कर दे, क्योंकि रिजल्ट वगैरह सब कुछ तैयार है जो कि चेयरमैन ने बताया था, सिर्फ इसको जारी करना है। तो अब चूंकि हरी झंडी मिल चुकी है तो जो विदाउट बीएड वाला रिजल्ट है हो सकता है कि आने वाले हफ्ते में इसको जारी कर दिया जाए। आप सबको आपके रिजल्ट के लिए बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।